News super seven के कैमरे में आप ये जो वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो दरअसल उत्तर प्रदेश से आ रहा है। मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश के अधिकारियों के हरकत का जो ये वीडियो वायरल होता है, ये कोई नई बात नहीं है। जब कोई ऐसा मुद्दा आता है तो सरकारी कार्यालयों से लेकर के सोशल मीडिया तक अफरा तफरी की स्थिति मच जाती है। जी हाँ, कुछ दिन पहले ही अभी बरेली की SDM jyoti maurya का मामला खूब चर्चे में रहा, लेकिन अभी कुछ दिन ही बीते थे कि एक बार फिर से बरेली के मीरगंज के SDM साहब का ये वीडियो खूब चर्चे में है। बात यहीं तक नहीं रुकी, बल्कि SDM साहब पर जांच के तलवार भी लटक गए हैं। दरअसल मैं आपको बता दूं कि ये पूरा माजरा क्या है। बरेली के मीरगंज के SDM साहब के कार्यालय में कुछ ग्रामीण पहुंचे थे, जो कि अपनी फरियाद लेकर के SDM साहब के सामने पहुंचे थे, लेकिन SDM साहब उन फरियादों की फरियाद को सुनने के बजाय उनके साथ अभद्र भाषा तथा अभद्र व्यवहार किया। ऐसा कहना है जो फरियादी पप्पू नाम का है, जो कि आपको इस वीडियो में दिख रहा है कि वो मुर्गा बना हुआ है, उसका कहना है कि जब हम SDM साहब के पास पहुंचे तो SDM साहब न तो मेरी बात को सुने, बल्कि उन्होंने मुझे मुर्गा भी बनाया और मेरे साथ अभद्र व्यवहार भी किया। दरअसल मैं आपको बता दूं कि पूरा मामला क्या है, तो पूरा मामला इन ग्रामीणों के गांव से संबंधित एक ज़मीन का मामला है। ग्रामीणों का कहना है कि गांव में दोनों समुदाय के लोग रहते हैं, लेकिन हमारे गांव में शमशान के लिए जो ये भूमि का बात आ रहा है, ये शमशान के लिए अलॉट है। लेकिन साथ ही साथ पप्पू का ये भी कहना है कि मैंने SDM साहब को बाकायदा जो उसका प्रूफ है वो भी दिखाया, लेकिन उसके बाद भी SDM साहब ने मेरे साथ ऐसा दुर्व्यवहार किया। यहाँ तक ही बात नहीं रुकी, जो पीड़ित पप्पू है उसका ये भी कहना है कि मैं ये तीसरी बार SDM साहब के ऑफिस में आ गया हूँ। साथ ही साथ उसने SDM साहब से कहा कि चाहे आप जितना भी मुझे मुर्गा बना लें, लेकिन जब तक मुझे न्याय नहीं मिलता तब तक मैं मुर्गा बनने से पीछे नहीं हटूंगा। अब जांच की जो बात है, वहाँ के जो डीएम साहब हैं वो तुरंत ही SDM साहब का तबादला कर दिया है। SDM साहब का नाम उदित पवार बताया जा रहा है। आखिर कब तक ऐसे चलता रहेगा, कब तक ये जो अधिकारियों का एक निरंकुश शासन है, कब तक इन ग्रामीणों, इन आम जनता के लिए ऐसे व्यवहार ये करते रहेंगे? देखने वाली पूरी खबर है। आइए हम आपको एक बार फिर से ये वीडियो दिखाते हैं।